हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि infinix Smart 8 फ़ोन में आप लोग Auto change wallpaper को कैसे इनेबल कर सकते हो। अगर आपके पास एक infinix Smart 8 फ़ोन है और इस फ़ोन में आपको Auto change wallpaper को ऑन कर देना है, मतलब यहाँ पर आपके लॉक स्क्रीन में जो है, अगर आप लोग चाहते हो जब भी आप लोग बार बार जो है अपने फ़ोन को जो है यहाँ पर पावर ऑन एंड ऑफ करोगे, मतलब स्क्रीन को लॉक एंड अनलॉक करोगे, तो आपका जो wallpaper है वो ऑटोमेटिकली चेंज होने लगे। तो अगर आपको भी ये यूज़ करना है गाइस, आपको जो है यहाँ पर लॉक स्क्रीन में ऑटोमेटिकली जो है wallpaper को चेंज करना है, तो कैसे आप लोग Auto change wallpaper को ऑन कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Auto change wallpaper को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस पर्सनलाइजेशन का। तो इस पर्सनलाइजेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। एकदम लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइस मैगजीन लॉक स्क्रीन का। तो इस मैगजीन लॉक स्क्रीन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन होगा गाइस लॉक स्क्रीन करोसेल का, तो इसको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ये ऑन हो जाएगा और आपका जो Auto change wallpaper है वो अभी सेट हो चुका है। अभी आप लोग देख सकते हो जब भी आप लोग स्क्रीन को लॉक एंड अनलॉक करोगे तो ये जो wallpaper है वो ऑटोमेटिकली चेंज होने लगेगा। आप लोग देख पा रहे होंगे। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने infinix Smart 8 फ़ोन में आप लोग Auto change wallpaper को लगा सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।